Hello friends, most welcome. आज मैं आपको अपने वीडियो में राजपूती पोशाक में कुर्ती की कटिंग बताने वाली हूँ। वीडियो पसंद आए तो जरूर लाइक और शेयर कर दें, साथ ही चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें। तो इसके लिए फैब्रिक है दो मीटर, कुर्ती की लंबाई चौबीस, सीना है चौंतीस इंच और शोल्डर है चौदह इंच। तो ये तीन नाप चाहिए हमें कुर्ती की कटिंग के लिए, लंबाई, सीना और कंधा। और ये फैब्रिक दो मीटर है, मैं आपको बता चुकी हूँ। और ये जो कांचली का नाप लिख रखा है, इसके जस्ट बाद में हम उसको टैली कर लेंगे और उसकी कटिंग करेंगे। तो देखिए, अगर कपड़े का अर्ज फुल होता है तो हम इसको इस तरह से फोल्ड करते हैं, लेकिन अब वर्क भी बना हुआ है, कपड़े का अर्ज बिल्कुल भी नहीं है, तो हम इसको इस तरह से फोल्ड कर लेंगे। और वर्क जहाँ किया हुआ है उसका सेंटर को ध्यान में रखते हुए हम इसको एक बार और फोल्ड करेंगे, यानी कि ये फोल्ड हो जाएगा चार फोल्ड। तो हमें वर्क को ध्यान में रखना है। अब लेंथ हमें जितनी भी लेनी है, जैसे बनाना है हमें चौबीस इंच, तो हमें चौबीस का चौबीस लेना है, क्योंकि सिलाई मार्जिन में जितना जाएगा उतना को उतनी वापस मगजी आ जाएगी। तो ये हमने चौबीस इंच पर इसको सीधा कर लिया। अब देखिए शोल्डर है हमारे चौदह इंच और इसको मैं ले रही हूँ सवा सात इंच। यहाँ से लेंगे हम इसके आर्म होल आठ इंच, क्योंकि कुर्ती में आपको पता है इतना ज़्यादा फिटिंग नहीं आता, अंदर कांचली भी आएगी। अब चेस्ट है हमारा थर्टी फोर, यानी उसका वन फोर्थ हो जाता है साढ़े आठ इंच, और एक सवा इंच का मार्जिन हम इसके अंदर रखेंगे। तो इसी अकॉर्डिंग हमें नीचे से भी सीधा कर लेना है। यहाँ से जहाँ तक हमें खुला रखना है वो है नौ इंच, तो नौ इंच पर एक निशान लगाएंगे। और यहाँ पर अगर आप चाहें तो शेप दे सकते हैं, अदरवाइज़ डाट भी जो लगाते हैं तो वो भी लगा सकते हैं। तो सबसे पहले आर्म होल को गोलाई देते हैं हम, और यहाँ पर आधा इंच का शेप आप कमर में दे सकते हैं, अगर आप डाट नहीं लगाते हैं तो इस तरह का शेप आप दे सकते हैं। और इसी तरह से नीचे चाक में मगजी आती है, तो यहाँ से हम यहाँ से जो है वो पौन इंच की कटिंग देना बहुत ज़रूरी है। ये कटिंग अगर हम नहीं देते हैं तो कॉर्नर जो है कुर्ती के वो थोड़े से बाहर के साइड में निकल जाते हैं। अब देखिए इसको हम खोल लेंगे। बैक पार्ट में हमें कुछ नहीं करना है, सिर्फ मगजी जहाँ से स्टार्ट करेंगे तो थोड़ा सा मैंने कट लगा दिया वहाँ पर सेंटर में। अब आगे वाले हिस्से को मैंने वापस से फोल्ड कर लिया है और इसकी लंबाई ले रही हूँ मैं नौ इंच।
यहाँ से हम इसकी चौड़ाई लेंगे चार इंच। तो चार इंच और नौ इंच से एकदम चौकोर डिब्बा बनाना है हमें पहले। अब देखिए गला कैसे बनाना है। ऊपर की साइड में हम लेंगे दो इंच और ये जो डब्बा बनाया है नीचे की साइड से इस पर तीन इंच पर एक निशान लगाएंगे और इस तरह से दो इंच को मिला लेंगे और नीचे दे देंगे गोलाई। तो ये हो जाएगा राजपूती कुर्ती का गला। और आर्म होल पर आधा इंच इसका शेप दे देंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो कैसा लगा, पसंद आए तो जरूर लाइक और शेयर कर दें। और आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.